फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं डिजिटल मार्केटिंग थ्रू Facebook के बारे में। हम लोग किस तरह से Facebook के Facebook के इस्तेमाल से हम लोग अपने business को आगे बढ़ा सकते हैं, अपने business को आगे लेकर जा सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में आज चर्चा करेंगे। तो आप में से जितने भी लोग नए हैं उनको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। बहुत सारे लोग ऑलरेडी Social media का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको सही तरीका पता चलेगा कि सही तरीका क्या है प्रचार करने का, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स, ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा मिल सके। फ्रेंड्स, डिजिटल मार्केटिंग का बेसिकली मतलब होता है, डिजिटल यानी कि किसी भी चीज़ को आप इलेक्ट्रॉनिकली करते हैं या डिजिटल माध्यम से करते हैं तो उसको डिजिटल कह सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली करते हैं उसको डिजिटल कह सकते हैं। और मार्केटिंग का मतलब ये हुआ, मार्केटिंग का मतलब किसी को कुछ बेचना या किसी के पीछे पड़ना नहीं है। मार्केटिंग का मतलब है कि आप नीड आइडेंटिफाई करें, किसी की ज़रूरत को भांपें और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें। कोई भी किसी भी तरह की किसी को प्रॉब्लम हो सकती है, उस प्रॉब्लम को जब अपने प्रोडक्ट के जरिए या अपनी सर्विसेज के जरिए या अपने बातचीत के जरिए जब आप सॉल्व करते हैं तो उसको मार्केटिंग कह सकते हैं। सेम काम डॉक्टर भी करते हैं, सेम काम लॉयर्स भी करते हैं, सेम काम चार्टर्ड अकाउंटेंट भी करते हैं। वो किसी की नीड आइडेंटिफाई करके उस नीड को सॉल्व करते हैं, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। यही काम उनका भी है, यही काम हमारा भी है। किसी के पीछे पड़ने का कोई काम नहीं है यहाँ पर। किसी के आ, हमें आ, किसी के भी आ, कह लीजिए परसुएड करने का या किसी के आ, किसी के जान के पीछे पड़ने का कोई काम नहीं है। अब फर्ज कीजिए कि आपने ये मछली पकड़ने वाली रॉड अगर आपने एक लगा रखी है आ, पानी में, तो कितनी ज्यादा से ज्यादा कितनी मछली पकड़ सकते हैं आप? ज्यादा से ज्यादा एक मछली पकड़ सकते हैं एक रॉड से एक बार में। लेकिन अगर आप मान लीजिए कि अगर आपने बहुत सारी मछलियों की रॉड लगा रखी है पानी में, तब तो आप एक से ज्यादा पकड़ सकते हैं निश्चित तौर पे। जितनी ज्यादा रॉड्स हैं उतनी ज्यादा मछलियां पकड़ सकते हैं। तो Social media का भी ऐसा ही है कि आप अमूमन जब फिजिकली काम करते हैं तब आप एक बार में एक व्यक्ति से बात कर सकते हैं, लेकिन अब डिजिटल मीडिया के जरिए आप अगर Facebook के जरिए अगर आप काम करना चाहते हैं तो आप एक बार में बहुत सारे लोगों को अप्रोच कर सकते हैं। एक बार में अपने पोस्ट के जरिए, अपने वीडियो के जरिए बहुत सारे लोगों तक पहुंच सकते हैं और उनको आकर्षित कर सकते हैं अपने business के, के पास आने के लिए। देखिए, दो तरह की चीजें होती है, या तो आप लोगों के पास जाएं या तो लोगों को आकर्षित कर ले अपनी तरफ। डिजिटल मार्केटिंग का मकसद दूसरा वाला है कि हम लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर लें और ऐसा आकर्षित करें कि वो लोग हमारे business के बारे में जानने के लिए और हमारे business के साथ जुड़ने के लिए आग्रही हो जाए। अब समझते हैं कि फायदे क्या हैं डिजिटल मार्केटिंग के, या फायदे क्या हैं अगर हम करते हैं Facebook का इस्तेमाल business को बढ़ाने के लिए। तो ज्योग्राफिकल बैरियर टूट जाता है। अगर आपकी किसी एक मोहल्ले में दुकान है तो आपके जो ग्राहक हैं वो उस मोहल्ले से ही आएंगे। लेकिन अगर आपकी डिजिटल दुकान है, अगर आपकी एक दुकान आपने renatus के जरिए, Facebook के जरिए एक पुणे में पुणे में खोल दी है, एक मैंगलोर में खोली है, एक चेन्नई में खोली है, एक तिरुवनंतपुरम में खोली है, एक दिल्ली में खोली है, एक एक कह लीजिए रांची में खोली है, एक बरेली में खोली है, कलकत्ता में खोली है, एक ऐजवाल में खोली है, एक गुवाहाटी में खोली है, एक अहमदाबाद में खोली है। तो ऐसे आपने बहुत सारी जगहों पे अलग अलग दुकान खोल रखी है। तो स्वाभाविक सी बात है कि एक दुकान से जितनी बिक्री होगी, दो दुकान या चार दुकान या आठ दुकान से उससे ज्यादा बिक्री होगी। तो आप ज्योग्राफिकल बैरियर्स को तोड़ देते हैं अगर आप Social media का इस्तेमाल करके renatus के Business को करते हैं तो। साथ ही साथ आप जब सोते हैं तब भी आपका काम चल सकता है। मान लीजिए आपने आ, कोई Social media पे कोई वीडियो डाली या आपने कोई अगर कह लीजिए आपने कोई अगर Business की पोस्ट डाली, तो जब आप सो रहे हैं तब भी कुछ ना कुछ लोग उस पोस्ट को देख रहे हैं, कुछ कोई ना कोई ऑनलाइन है और वो उस पोस्ट उनके नजर में आ रही है, वो उस पोस्ट से प्रभावित हो रहे हैं। तो आप ऑनलाइन इस काम को बड़ी आसानी से कर सकते हैं और जब आप सो भी रहे होते हैं तब भी आपके लिए काम हो रहा होता है। इस काम को ऑटोमेट किया जा सकता है, यानी कि इसमें मैनुअली लगे रहने की जरूरत नहीं है। आप इसको जब चाहें, आप Facebook पे ऐसा फीचर, ऐसे फीचर्स हैं, ऐसे ऐप्स आते हैं जिसमें आप पोस्ट स्केड्यूल कर सकते हैं, यानी कि आप एक महीने की या एक सप्ताह की पोस्ट आप स्केड्यूल कर देंगे तो वो जब जब आपने समय निर्धारित किया है तब तब वो पोस्ट जो है वो अपने आप Facebook पे चली जाएगी। तो इसको ऑटोमेट किया जा सकता है और आप लोगों तक पहुंच सकते हैं इंस्टेड ऑफ, मतलब आप लोगों तक पहुंच रहे थे उसके बदले लोग आप तक पहुंच सकते हैं और कई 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 ज्यादा तादाद में पहुंच सकते हैं। कभी-कभी कुछ ऐसी वीडियोस होती है जो हजारों लाखों लोग देखते हैं, तो आप हजारों लाखों लोगों तक पहुंच सकते हैं इंस्टेड ऑफ फिजिकली अगर आप करते हैं तो आप हजारों लाखों लोगों तक पहुंचने में आपको बहुत समय लगता है या शायद कभी नहीं पहुंच पाते। इसके अलावा जो आपके क्रिएटिव्स हैं वो सालों साल काम करते हैं। जैसे आज आपने कोई पोस्टर बनाया तो वो पोस्टर आपके लिए साल भर तक काम कर सकता है, दो साल, तीन साल, पांच साल काम कर सकता है। आपने कोई फोटो डाली थी दस साल पहले, तो उस फोटो को अभी भी आप Social media पे इस्तेमाल करके अपने ग्राहकों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं, अपने Business बिल्डर्स को अपने साथ अट्रैक्ट कर सकते हैं। ये एक आसानी से डुप्लीकेबल किया जाने वाला काम है, इसको आसानी से नकल निकाली जा सकती है। आजकल छोटे छोटे बच्चे जिनको इस चीज की कोई भी training नहीं है वो आसानी से इस काम को कर सकते हैं। तो जब छोटे बच्चे कर सकते हैं, बिना training के कर सकते हैं, तो आप भी निश्चित तौर पे कर सकते हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि उन्हों, उन्होंने इन चीजों को कर करके सीखा और हमारे लिए ये चीज नई है। तो अगर हम इन चीजों को करेंगे, जानेंगे, सीखेंगे, समझेंगे तो हम बड़ी आसानी से हम भी कर पाएंगे। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई बहुत मुश्किल नहीं है और ये कॉस्ट इफेक्टिव भी है। इसके लिए, इसको सीखने के लिए, जानने के लिए, समझने के लिए और करने के लिए आपको एक भी रुपया खर्च करने की जरूरत नहीं है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप इसको बड़ी आसानी से कर सकते हैं, बड़ी आसानी से उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। कॉस्ट इफेक्टिव होने के साथ साथ ये फेस वैल्यू और आपकी क्रेडिबिलिटी को भी बढ़ाती है।
आपकी फेस, जैसे मान लीजिए अगर मैं कुछ अच्छा काम करते हुए अगर अपनी पोस्ट डालूं या कोई वीडियो डालूं you Facebook पे या Facebook पे खास करके वीडियो या या फोटो डालूं, तो लोगों की नज़र में मेरी जो वैल्यू है, लोगों की नज़र में मेरी जो फेस वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। कोई अवार्ड लेते हुए मैं फोटो लगाऊं या मुझे कोई माला पहना रहा है मैं फोटो लगाऊं, तो मेरी जो लोग मुझे जानते हैं उन लोगों की नज़र में भी मेरी इज्जत बढ़ जाएगी। अरे ये तो माला पहन रहा है यार, अरे ये तो उसका तो बड़ा सम्मान हो रहा है, अरे ये तो बड़ा इसको तो इज्जत मिल रही है। तो ये एक वैल्यू उनके नज़र के सामने बढ़ सकती है। साथ ही साथ आपकी क्रेडिबिलिटी भी बढ़ सकती है, क्योंकि जो आप कहते हैं वही करते हैं और जो करते हैं वही कहते हैं। तो आपकी बात की जो वैल्यू है, आपकी कमिटमेंट की जो वैल्यू है, आपके प्रमोशन की जो वैल्यू है वो कई गुना बढ़ जाती है। आज फिल्म स्टार्स को लाखों रुपए दिए जाते हैं ताकि वो प्रोडक्ट का प्रचार करें, क्योंकि लोगों के नज़र में उनकी इज्जत है, लोगों की नज़र में उनकी विश्वसनीयता है। तो जैसे लोगों की विश्वसनीयता उन फिल्म स्टार्स के ऊपर बढ़ गई, ठीक उसी तरह से आप Social media के जरिए अपने ऊपर भी विश्वसनीयता बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा प्रोस्पेक्ट आप तक पहुंच सकता है, जरूरी नहीं कि आप प्रोस्पेक्ट तक पहुंचे, प्रोस्पेक्ट भी आप तक पहुंच सकता है। अगर आपका Social media पे आपका नंबर और आपके Social media हैंडल्स रहते हैं तो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई आपके ऊपर जो भी विश्वास करेगा, आपकी दी हुई जानकारी पर विश्वास करेगा, वो आपके आपके साथ आकर जुड़ सकता है। इसके अलावा समय और एनर्जी बहुत बचती है। या इस काम को अगर आप करते हैं तो आप अगर बाहर जाके करते हैं तो आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाना पड़ता, धूप में, बारिश में, ठंड में आपको जा करके लोगों से बात करनी पड़ती है और अलग-अलग तरह के आपको दिक्कतें आती, वो पैसे लगते हैं, मेहनत लगती, कहीं जाने की जहमत उठानी पड़ती। लेकिन यहाँ पर समय भी कम लगेगा और एनर्जी भी कम लगेगी, क्योंकि आप Social media का इस्तेमाल, Facebook का इस्तेमाल अपने घर पे बैठ के कर रहे हैं। इसके अलावा ऑब्जेक्टिव्स क्या है, हमारे उद्देश्य क्या है इस काम को Facebook के जरिए करने का। ऑनलाइन शॉप के इक्विवेलेंट है, जैसे कि कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन दुकान चला रहा है तो हमारी भी Facebook के जरिए renatus की ऑनलाइन दुकान खुल सकती है। इसको हम लोग ऑनलाइन दुकान की तरह ऑपरेट कर सकते हैं। हमारे प्रोडक्ट के कैटलॉग और अलग-अलग तरह की चीज़ें हम सजा कर रख सकते हैं ताकि कोई भी हमारी ऑनलाइन दुकान में आए तो उससे देखकर प्रभावित हो और प्रभावित होकर अपने Business को यहाँ से हमारे साथ जुड़ पाए। साथ ही साथ एक ऑनलाइन आइडेंटिटी हमारी बनती है। आप जब किसी को ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देखते हैं या एड्स में देखते हैं या टीवी सीरियल में देखते हैं, डेली सोप में, या आप किसी को फिल्मों में देखते हैं, तो उस व्यक्ति को आपने बार-बार अलग-अलग जगहों पे देखा होता है। इस वजह से आपकी एक, उस व्यक्ति की एक पहचान बनती है आपके नज़र में। कोई छोटी बच्ची जब वो ऑन किसी प्रोडक्ट के एड में आती है तो आप उस बच्ची को पहचानने लगते हैं कि हाँ ये तो वही लड़की है जो एड में आई थी, अरे हाँ हाँ हम तो इसको पहचानते हैं। जब आपके पास में आएगी तो वो लड़की आपको देखी देखी सी लगेगी, और जो व्यक्ति देखा हुआ लगता है, जिस व्यक्ति से पहचान होती है, उसके ऊपर हम विश्वास ज्यादा करते हैं एक अनजान व्यक्ति के मुकाबले। तो आप एक ऑनलाइन आइडेंटिटी ऐसी बना सकते हैं, जैसी चाहे वैसी बना सकते हैं। आप मस्खरे की ऑनलाइन आइडेंटिटी बना सकते हैं। आजकल मस्खरे का काम भी बहुत मतलब बहुत ही लुभावना हो गया है। आजकल लोग आ, मतलब ऑनलाइन या ऑफलाइन वो उसको क्या कहते हैं, लाफ्टर आर्टिस्ट कहते हैं उनको, जो हंसाते हैं लोगों को और हंसा के पैसे कमाते हैं। तो लोग हंसा के भी पैसे कमा सकते हैं। हम लोगों के स्वास्थ्य में बेहतरी लाके, उनकी इनकम में बेहतरी लाके, अगर हमारे पास इनकम आ रही है और अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो इसमें तो कोई बुरी बात नहीं है, इसमें तो अच्छी बात है। तो ऑनलाइन आइडेंटिटी हम जैसी चाहें वैसी बना सकते हैं। एक नॉलेजेबल व्यक्ति की आइडेंटिटी बना सकते हैं, एक हेल्पफुल व्यक्ति की, एक जनरस व्यक्ति की, एक अच्छी छवि वाले व्यक्ति की आइडेंटिटी हम ऑनलाइन बना सकते हैं। हमारा उद्देश्य है कि एक अच्छी आइडेंटिटी बनाना, आ, क्योंकि अगर हम अच्छी आइडेंटिटी बनाते हैं तो हमारे ऊपर लोगों का विश्वास करना आसान हो जाएगा। क्योंकि हम चाहते हैं कि लोग हम पे विश्वास करें, लेकिन हम खुद अपनी विश्वसनीयता पे काम नहीं करते, हम खुद अपने आप को विश्वास पात्र नहीं बनाते। तो यहाँ पर ऑनलाइन हम अपने आप को विश्वास पात्र बना सकते हैं। साथ ही साथ हमारी जो आइडेंटिटी है वो प्रोडक्ट और सर्विसेज से अलग है। हम अपने आप को प्रोडक्ट और सर्विस के साथ मिलाए नहीं। बहुत सारे लोग Facebook पे नोवा की फोटो या प्रोडक्ट की फोटो लगा रखे हैं अपने डिस्प्ले पिक्चर में, तो आप नोवा नहीं है, आप व्यक्ति हैं। तो आप प्लीज व्यक्ति की तरह पेश आए, आप प्रोडक्ट मत बन बन जाएं। आपकी फोटो की जगह आपकी पर्सनल प्रोफाइल में आपकी ही फोटो होनी चाहिए, प्रोडक्ट की फोटो नहीं होनी चाहिए। आपको नए कस्टमर्स मिल सकते हैं अगर आप Facebook के जरिए बिजनेस को आगे लेकर के जाते हैं तो। आप अपने बिजनेस में ज्वाइन करा सकते हैं बहुत सारे नए लोगों को अगर आप Facebook के जरिए इस बिजनेस को करते हैं तो। आप अपने आप को, अपने नाम को एक ब्रांड बना सकते हैं, अपने आप को एक पहचान दे सकते हैं अगर आप Facebook के जरिए renatus के बिजनेस को करते हैं तो। आप ऑटोमेट कर सकते हैं अपने बिजनेस को, यानी कि एक सिस्टम में ढाल सकते हैं जिससे कोई भी ज्वाइन करे तो उसी सिस्टम को हूबहू कॉपी करके आगे बढ़ सकता है। इसके अलावा आगे बढ़ने से पहले कुछ चीजें हैं जो आपको जान लेनी चाहिए। वो ये कि आपका टारगेट ऑडियंस कौन होगा, ये आपको पहले से जान के रखना है। नीश का मतलब टारगेट ऑडियंस, कि आप किसको मतलब किसको अपना टारगेट ऑडियंस मानते हैं। मान लीजिए अगर कोई 40 साल के व्यक्ति है तो मैं उसको ज्यादा अच्छी तरह से रिलेट कर पाऊंगा। एक हाउसवाइफ दूसरी हाउसवाइफ से ज्यादा अच्छी तरह से उसकी भावनाओं को समझ पाती है। एक रिटायर्ड पर्सन एक रिटायर्ड पर्सन से ज्यादा अच्छी भावनाओं को समझ पाता है। एक स्कूल गोइंग बच्चा जो है वो दूसरे स्कूल गोइंग बच्चे के साथ वो अच्छा अच्छा तालमेल हो सकता है, क्योंकि दोनों एक जैसे हैं, दोनों एक एक दूसरे को एक जैसा मानते हैं, दोनों एक दू, एक दूसरे की उम्र में बराबर हैं, तजुर्बे में बराबर हैं, बहुत सारी सूझबूझ में बराबर हैं, जिसकी वजह से वो लोग आपस में उनमें एक समन्वय होता है, आपस में उनमें एक एक तालमेल होता है। तो आप अगर हाउसवाइफ हैं तो आप हाउसवाइफ को ही टारगेट करें। ऑनलाइन जब आप बात कर रहे हैं तो आप ऐसे पोस्ट डालिए जिससे हाउसवाइफ अट्रैक्ट हो पाए। आप अगर रिटायर्ड पर्सन है तो आप रिटायर्ड पर्सन के साथ ज्यादा अच्छा तालमेल बना पाएंगे, इस वजह से आप रिटायर्ड पर्सन जैसे पोस्ट डालें। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो नौकरी पेशा वालों के पोस्ट डाल सकते हैं। अगर आप किसी प्रोफेशन में हैं तो उस प्रोफेशन से रिलेटेड पोस्ट डाल सकते हैं।
यानी कि कहने का ये मतलब है कि जिस प्रोफेशन में आप होंगे उस प्रोफेशन से रिलेटेड बात जब आप करेंगे तो उस प्रोफेशन के जितने लोग हैं आपके साथ एक मत होंगे, और आपके साथ एक मत जब वो होंगे, जब आपके साथ सहमत होंगे, तो आपके साथ सहमत होके वो आपके साथ Business में आ, आगे बढ़ना चाहेंगे या आपकी बात से सहमत होके आपकी बातों को आगे लेकर के जाना चाहेंगे। तो और ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि अभी का जो समय चल रहा है उसमें शॉर्ट वीडियोज का जमाना है। आप अगर अपने Business को प्रमोट करना चाहते हैं तो Business से रिलेटेड शॉर्ट वीडियोस को आप अच्छी तरह से प्रमोट कर सकते हैं। आप शॉर्ट वीडियोस के लिए किताबों से, किताबों को पढ़ के कंटेंट तैयार कर सकते हैं, दूसरे क्रिएटर्स को देखकर कंटेंट तैयार कर सकते हैं। इनफैक्ट Facebook पे आ, मतलब मेरा एक Business पेज है और मेरे पर्सनल पेज, Business पेज में काफी सारी रील्स मैंने डाली हुई है। उन रील्स को भी आप कॉपी कर सकते हैं या आप शेयर भी कर सकते हैं, आप कॉपी भी कर सकते हैं। कॉपी करने का मतलब ये हुआ कि आपने वो रील देख ली, उसकी स्क्रिप्ट लिख ली और सेम चीज खुद के कैमरा में रिकॉर्ड करके बोल दी। तो क्या हुआ, चीज तो मुझे मेरे से आपको जानने को मिली है, लेकिन आपने खुद के चेहरे पे रिकॉर्डिंग करके वो कंटेंट को बिल्कुल नया बना लिया और आप उसी चीज को इस्तेमाल करके लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। तो आपके पास रेडी मटेरियल होगा आप लोगों को प्रभावित करने का। तो वीडियोस आजकल एक बहुत ही प्रभावशाली तरीके हैं, तरीका है, क्योंकि पोस्ट लोग पढ़े नहीं पढ़े, रील जरूर देखते हैं, लोग छोटी छोटी वीडियोस जरूर देखते हैं। तो छोटी वीडियोस के जरिए अगर आप प्रमोशन करेंगे तो प्रमोशन आपका बहुत आसान होगा और प्रमोशन आपका बहुत अच्छी तरह से होगा। आप लोग लोग लंबे लंबे लेख पढ़ना नहीं चाहते। बहुत सारे लोग बहुत लंबे लंबे पोस्ट लिख देते हैं और उसमें चित्र लगा देते हैं आठ दस पंद्रह बीस तीस। किसी के पास इतना समय नहीं है कि वो तीस चालीस फोटो देखेंगे और इतना बड़ा लेख पढ़ेंगे। लोग इतने पढ़ने लिखने में अब ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहे, इस वजह से आप लिखने में कम और वीडियो में थोड़ा ज्यादा रुझान रखेंगे तो बेहतर रहेगा। इसके अलावा हैशटैग्स को आप सही तरीके से यूज करिए। Facebook पे अमूमन चार से पांच हैशटैग से ज्यादा मत यूज करिए, नहीं तो आपका जो एआई होता है उसका वो आ, मतलब एल्गोरिदम आपको पीछे ढकेल देगा। तो आप तीन चार हैशटैग से ज्यादा मत यूज करिए। और Facebook के पास एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टूल है जो कि ये जान सकता है कि आपने क्या फोटो डाला है, किस तरह से डाला है, क्या काम करता है, ये फोटो के अंदर ऑब्जेक्ट क्या है, ये कहाँ से डाउनलोड किया गया है, सारी चीजें Facebook को पता चल जाती है। तो अगर आप व्हाट्सएप पे डाउनलोड किया हुआ बहुत सारा चीज अपलोड कर रहे हैं तो आपको उससे कभी भी माइलेज लंबा नहीं मिल पाएगा। तो आप कोशिश करिए कि आपकी आप पिंटरेस्ट से डाउनलोड करके या ऐसी किसी इमेज वाली वेबसाइट से डाउनलोड करके अगर आप उसको डालते हैं तो बेहतर रहेगा, या आप अपनी खिंची हुई खुद की फोटो भी डाल सकते हैं। और Facebook के ग्रुप्स और और पेजेस जो है वो बहुत अच्छी तरह से सोचे हुए होने चाहिए। बहुत सारे लोग renatus wellness के नाम से Facebook का ग्रुप बना दे रहे हैं, ये गलत है। आ, कल मैंने ऋषिकेश सर और सुमित देवनाथ सर के द्वारा एक वीडियो आप लोगों तक पहुंचाई थी। आप लोगों में से जिसको भी वो वीडियो नहीं मिली है, आज मैं ब्रॉडकास्ट ग्रुप से ब्रॉडकास्ट कर दूंगा। ये कंपनी का एक नोटिफिकेशन है, मैं आग्रह करूंगा कि हर कोई ये वीडियो देखे और हर कोई इस वीडियो को देख करके इस वीडियो को के मैसेज को समझे।
क्योंकि जो भी ऑनलाइन प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं उसको रोकने का एक ही तरीका है कि हम जब सब एकजुट हो जाएंगे और एक जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा वैसा जब हम करेंगे तो हम निश्चित तौर पे ये जो भी गलत गलत काम हो रहा है इन सबको रोक सकते हैं। हमें एक संगठन के तौर पे काम करना पड़ेगा, अकेला चना बाण नहीं फोड़ पाएगा। मैं जो भी बोलूंगा जैसे भी बोलूंगा अगर आप वैसे करेंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, लेकिन जैसा मैं कहूंगा वैसा करना पड़ेगा। मोस्ट प्रोबेबली थर्सडे को मैं एक सेशन करूंगा जिसमें हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि जो ऑनलाइन प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं उसका लोगों को जवाब क्या दें और उसको रोके कैसे, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए कंपनी क्या कर सकती है, इसके बारे में थर्सडे को एक सेशन मैं करने वाला हूं। तो ये कुछ चीजें हैं जो हमें जाननी चाहिए business को करने से पहले। इसके अलावा Facebook का business पेज कैसा होना चाहिए, business पेज बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है कि पहला स्टेप है कि आपको Facebook अकाउंट बनाना है, दूसरा स्टेप है कि बेसिक इंफॉर्मेशन डालनी है, तीसरा स्टेप है कि business पेज की बेसिक इंफॉर्मेशन डालनी है, आपको प्रोफाइल का कवर फोटो ऐड करना है, साथ ही साथ आपको एक्शन बटन ऐड करना है, फिर आपको ऑप्टिमाइज करना है Facebook पेज को किस तरह से ऑप्टिमाइज करना है, इसके बारे में भी आगे चल के वीडियोस लेकर के आएंगे। पोस्ट को क्रिएट करना है, आप किसी भी तरह की पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, वो वीडियो पोस्ट भी हो सकती है, वो वो फोटो की पोस्ट भी हो सकती है। तो इस तरीके से business के पेज को ऑपरेट करना है। मैं जो वीडियो आपके साथ शेयर होगी आज के डेट में, उसमें भी काफी सारी चीजें बताई हुई है कि आप अपने Facebook के पेज को कैसे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, आप उसमें कैसे नाम चेंज कर सकते हैं, या आप उसमें कैसे भी अनवांछित तत्व को आने से रोक सकते हैं। तो वो वीडियो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। फोर सीज क्या है marketing के या ऑनलाइन marketing के। पहला है क्रिएट, यानी कि कोई भी चीज ऐसी बनाओ जिससे लोगों का ध्यान आपकी तरफ आकर्षित हो पाए। उसके बाद कैप्टिवेट, यानी कि लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करना, उन लोगों के ध्यान, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या है कुछ कुछ ऐसे पोस्ट देखते हैं और पोस्ट देखकर उसको आगे बढ़ा देते हैं, तो ज्यादा तवज्जो नहीं देते हैं या वो बिल्कुल आगे बढ़ जाते हैं। बहुत सारे रील देखते हुए भी किसी को रील पसंद नहीं आती तो वो रील के खत्म होने से पहले ही आगे बढ़ा देता है ना। तो आपकी चीज भी ऐसी होनी चाहिए, अट्रैक्टिव होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी डाल दिया, कुछ अट्रैक्टिव होना चाहिए, उसको आंखों में लगना चाहिए, वो चीज मतलब आकर्षित लग, करनी चाहिए। इसके बाद कम्युनिकेट करना पड़ेगा, आपको उससे बातचीत करनी पड़ेगी, उससे एक समन्वय स्थापित करना पड़ेगा, उससे तालमेल स्थापित करना पड़ेगा, उससे जान पहचान करनी पड़ेगी और उसके बाद आप उसको कन्वर्ट कर पाएंगे। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि लोगों से बात करने के साथ साथ उन लोगों को अप्रोच कर देते हैं, हाय हेलो मेरे पास एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आप आप खुद ही सोचिए कि जब सेल्समैन आपको कॉल करता है, सर आ, मैं इस बैंक से बोल रहा हूँ, सर लोन ले लीजिए, सर हमारे पास बहुत बढ़िया लोन है, तो जब आपको कभी क्रेडिट कार्ड ले लीजिए, लोन ले लीजिए, ऐसे कोई फोन करता है तो आप क्या कहते हैं? हाँ हाँ मैं तो आप ही के कॉल का वेट कर रहा था, अरे आप आइए प्लीज हमें लोन दे दीजिए, अरे आप आइए हमें क्रेडिट कार्ड दीजिए। कभी भी ऐसा हम नहीं कहते। हम कहते हैं नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए, नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए। आप जब भी किसी का नाम सुनते ही हाय हेलो करते ही उनको अप्रोच करना शुरू कर देंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि वो भी इंटरेस्टेड नहीं होंगे और वो भी सोचेंगे कि हम कुछ बेचना चाहते हैं उन्हें, और वो भी पीछे हट जाएंगे, वो भी हमारी बात नहीं सुनेंगे। तो आप सीधा किसी से बात करते ही उसको अप्रोच करना शुरू मत करिए। सबसे पहले कुछ ऐसा क्रिएट कीजिए, फिर उनका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करिए, उनसे थोड़ी बहुत मेल जोल बढ़ाइए, उनसे थोड़ा बातचीत कीजिए, घुल मिल जाइए, क्योंकि घुले मिले घुलने मिलने के बाद आपकी बात का विश्वास करने का चांस जो है उनका बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। उसके बाद आप उनको कन्वर्ट कर सकते हैं। आप कंटेंट क्या डालेंगे, किस तरह से डालेंगे, आप कोई घूमने गए हैं कहीं, वहां की कोई फोटो हो सकती है, कोई दिवाली की या अलग-अलग समय की कोई नेशनल डे की फोटो हो सकती है, किसी त्योहार की हो सकती है। Social media के अलग-अलग कंटेंट होते हैं जिसको आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। कोई वायरल वीडियो हो सकती है, जैसे कि अलग-अलग समय पे अलग-अलग वीडियोस होती हैं। जैसे अभी एक आया है, so beautiful so elegant just looking like a wow. इस चीज को आप business में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इस चीज को आप सोचिए। और जब आप business में इस चीज को इस्तेमाल करते हैं तो क्योंकि ये ट्रेंड चल रहा होता है इस वीडियो का, इस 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 मीम का, तो आपके आ, मतलब वीडियो को, आपके business वीडियो को माइलेज मिलती है। आपका वीडियो भी बहुत सारे लोग, हजारों लोग देखते हैं और उससे आपके business के प्रति आकर्षित हो सकते हैं। आप कोई कोट्स डाल सकते हैं, कोई अमेजिंग फैक्ट डाल सकते हैं, कोई ब्यूटीफुल इमेज जो आपको अच्छी लगती है कभी-कभी वो भी डाल सकते हैं, कभी टेस्टिमोनियल डाल सकते हैं। टेस्टिमोनियल सिर्फ प्रोडक्ट का नहीं होता, आपने किसी को कोई सलाह दी, उसने मानी और उसको सलाह से फायदा हुआ, आप वो भी डाल सकते हैं। कोई व्हाट्सएप की चैट में उनका नाम थोड़ा सा मिटा के आ, या उनका नंबर मिटा के आप उसका स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी लोगों की नजर में कि देखो इसकी बात लोग मान रहे हैं, देखो इसकी बात लोग सुन रहे हैं, देखो इसकी बात सुन के लोगों को फायदा हो रहा है। तो ये अगर आप करेंगे तो इससे आपको फायदा मिलेगा। इसके अलावा इंडस्ट्री की कोई अपडेट हो सकती है, कोई क्वेश्चन एंड आंसर हो सकता है, कोई लाइव training हो सकती है, टिप्स एंड ट्रिक्स हो सकती है, अलग अलग तरह की चीजें। फिर Facebook के questions, ask for recommendations, polls, ये सारी चीजें हो सकती है। इन सब चीजों के बारे में आगे चल के आपको डिटेल में training मिलेगी कि ये करना कैसे है, किस तरह से करना है। बिहाइंड, क्योंकि बहुत वास्ट चीज है, एक दिन में आपको सब कुछ समझाना थोड़ा चैलेंजिंग है। बिहाइंड द सीन्स हो सकता है आपने कभी सेमिनार में गए तो वहां पर आप किसी से मिले जुले, आपको किसी ने बड़े रेस्पेक्ट से आपसे हाथ मिलाया, आपको सम्मान की नजर से देखा, तो ये सारी चीज अगर मोमेंट्स कैमरा में कैप्चर हो गए और ये सारी चीजों को अगर आप Social media पर डालते हैं तो देखने वाले के ऊपर एक बहुत प्रभावी छाप पड़ती है आपकी। इसके अलावा कोई इवेंट हुआ, कोई बहुत शानदार इवेंट हुआ, तो उसकी एक छोटी सी क्लिप डाल सकते हैं जिसमें कंपनी का नाम ना आए तो बेहतर है।
इसके अलावा आप प्रोडक्ट के रिव्यूज, प्रीव्यूज डाल सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट आने वाला है, उसमें क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, किस तरह से उसके फायदे हैं। Facebook के कुछ डूज एंड डोंट्स हैं, वो हम समझ लेते हैं। डूज हम समझ लेते हैं पहले। पर्सनल पेज और Business पेज दोनों अलग अलग होते हैं। पर्सनल पेज का शाब्दिक अर्थ ही है पर्सनल पेज, यानी कि वो व्यक्तिगत तौर, व्यक्तिगत व्यक्ति के लिए है। और Business पेज का मतलब है कि उसमें किसी Business को हम प्रमोट कर सकते हैं। तो हम अपने पर्सनल पेज को अलग रखें और अपने Business पेज को अलग रखेंगे तो बेहतर रहेगा। आपको पर्सनल पेज में एज अ पर्सन आप कौन हैं, क्या करते हैं, आपकी प्राइवेट इंफॉर्मेशन, आपकी प्राइवेसी सेटिंग, आप उस लिस्ट में उन्हीं लोगों को रखें जिन लोगों को आप पर्सनली पहचानते हैं। आप वहां पे पर्सनल कोई पोस्ट डाल सकते हैं, पर्सनल जानकारी जिसमें हो। और Business की जो जानकारी है वो कभी-कभी डालिए उसमें। आप दस दिन, एक महीने, पंद्रह दिन में एक बार, बार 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 डालेंगे तो लोगों को पता चल जाएगा इन्होंने यही बात करनी है, इनको यही बात करनी आती है। तो ये अगर आप करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। Business पेज में आपके Business के बारे में, Business की इंफॉर्मेशन, टिप्स, सजेशन और आ, आपके जो Business कंटेंट हैं, आपके फैंस या आपके जो फॉलोअर्स हैं, वो अगर आपको कुछ कहते हैं या आपको आ, उनके बातचीत से अगर कोई फायदा आ, उनको होता है आपकी बातचीत से, तो वो आप डाल सकते हैं। ये हमारे डॉक्टर सुब्रतो दत्तो सर है, हमारे सीईओ एंड फाउंडर। उनके पर्सनल पेज और उनके Business पेज को मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। ये थोड़ा मतलब ये काफी पुराना स्क्रीनशॉट है, तो आप देख सकते हैं कि इनका इनका जो पर्सनल पेज है इसमें इनकी फोटो है, नोवा की फोटो नहीं है, इनकी खुद की फोटो है। पेज आपका है तो फोटो आपकी होगी ना, पड़ोसी की तो होगी नहीं। तो ठीक उसी तरह से जैसे पड़ोसी की नहीं होगी वैसे प्रोडक्ट की भी नहीं होनी चाहिए। वो पेज आपका है, प्रोडक्ट का नहीं है, वो पेज आपका है, तो आपके पेज में आपकी फोटो होनी चाहिए। तो पेज जब आपका है तो आप प्रोडक्ट की फोटो मत लगाइए, आप अपनी खुद की फोटो लगाइए। पता चला कि आप प्रोडक्ट की फोटो लगा के आप किसी से बात कर रहे हैं और जब आपने उसको मिलने बुलाया तो वो आपका चेहरा देखकर पहचान ही नहीं पा रहा है, उसने तो अभी तक प्रोडक्ट की फोटो देख रखी है, तो आपसे वो मतलब उसका तालमेल सही नहीं बैठेगा। आपकी फोटो अगर देखकर वो आपसे बात करेगा तो उसे पता रहेगा कि वो किससे मिल रहा है, किससे बात कर रहा है, किससे मुखातिब है। तो आपको अपनी खुद की फोटो लगानी है, प्रोडक्ट की फोटो नहीं लगानी। प्रोडक्ट की फोटो अपनी डिस्प्ले पिक्चर में कम से कम अपनी फोटो लगानी है, प्रोडक्ट की नहीं लगानी। और इस तरह से आप देखेंगे कि इनके जो Business का पेज है इसमें इनकी वेबसाइट के बारे में दिया हुआ है, इनके खुद के बारे में दिया हुआ है और भी बहुत सारी चीजें डाली हुई है। तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। ये आ, आठ अलग अलग तरीके हैं, रूल्स हैं जो हम प्रोफाइल पिक्चर को डालने के समय आ, उसका खास ख्याल रखेंगे। हम आ, फेस पे फोकस होना चाहिए, फेस साफ साफ नजर आना चाहिए और हम ऐसे टेढ़ा मेढ़ा मुंह करके हम फोटो नहीं खिंचाएंगे या फोटो नहीं डालेंगे, क्योंकि हमारा मतलब छवि जो है प्रोफेशनल आनी चाहिए, हमारी जो छाप है वो अच्छी पड़नी चाहिए किसी के ऊपर। और छाप अच्छी जब तब कब पड़ेगी, जब आप बिल्कुल सीधा, आप मान लीजिए न्यूज रीडर जब न्यूज रीडिंग करता है टीवी पे तो वो ऐसे बैठ के करता है क्या, ऐसे बैठ के करता है क्या, ऐसे बैठ के करता है, ऐसे बैठ के करता है, ऐसे ऐसे कैसे करता है वो?
वो तो आराम से बैठ के सीधा बैठ के करता है ना। तो जब वो सीधा बैठ के करता है तो आपको भी सीधा बैठ के फ़ोटो खिंचानी है और वो लगानी है। आप ऐसा नहीं कि भाई आपने बंदूक लेके या कुछ लेके, आप उस पिक्चर का सब्जेक्ट है तो उस पिक्चर में आप होने चाहिए। और ऐसा नहीं कि रिसेंट फ़ोटो यूज़ करिए, ऐसा नहीं कि आपने दस साल पहले की कोई फ़ोटो यूज़ की हुई है। और ऐसे आमिर खान बन के धूम धूम थ्री की टोपी पहन के वैसे फ़ोटो मत खिंचाइए। आपको एकदम प्रोफेशनल लगना चाहिए और आपका एक्सप्रेशन भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आधार कार्ड में जैसा आ, मतलब गवर्नमेंट के कैमरा से खींचा हुआ एक अजब अजीब और गरीब फ़ोटो ऐसा नहीं होना चाहिए। और आपका एक्सप्रेशन ऐसा नहीं होना चाहिए फ़ोटो के समय। आप आपका एक्सप्रेशन नॉर्मल होना चाहिए मुस्कुराता हुआ होना चाहिए। आप ऐसा मत करिए कि आप अपने डिस्प्ले पिक्चर में कुछ भी ना लगाएँ एकदम ब्लैंक छोड़ दें, ऐसा मत करिए। अगर आपको बिज़नेस में आगे बढ़ना है तो आपको एक प्रोफेशनल छाप छोड़नी पड़ेगी लोगों के ऊपर, एक अच्छी छाप छोड़नी पड़ेगी, तभी जाके आप Social media पे अपने बिज़नेस को अच्छी तरह से कर पाएँगे। तो आप प्रोडक्ट की या बिज़नेस की फ़ोटो मत लगाइए अपनी डिस्प्ले पिक्चर में। डूज क्या है? पोस्ट को इंटरेस्टिंग क्वालिटी कंटेंट डालिए रेगुलर बेसिस पे। आ, मतलब इंटरेस्टिंग यानी कि जिसमें लोगों को रुचि हो, उस वो नहीं जिसमें आपको रुचि हो। आपका ज्ञान सुनने के लिए कोई नहीं बैठा वहाँ पे, है ना? आप तरह तरह की ज्ञान भरी बातें कर रहे हैं, कौन ज्ञान सुनने में इंटरेस्टेड है? आप खुद ज्ञान सुनने में इंटरेस्टेड है क्या? कोई ज्ञान सुनने में आजकल इंटरेस्टेड नहीं है। वो हर कुछ इसलिए देखते हैं कि उनको क्या फायदा होगा, या तो फायदे के लिए या मनोरंजन के लिए। तो आप कोई यहाँ पर मनोरंजन करने के लिए तो जुड़े नहीं है बिज़नेस में, बिज़नेस में जुड़े हैं पैसा कमाने के लिए, मनोरंजन करने के लिए नहीं। बिज़नेस मनोरंजन के लिए नहीं होता, बिज़नेस पैसा कमाने के लिए होता है। आप अगर मनोरंजन करने आए हैं तो अलग बात है, लेकिन हम इस काम को बिज़नेस को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो आप स्ट्रेटेजिक टाइम से पोस्ट करिए, ऐसे समय पे पोस्ट करिए जब लोग फ्री हैं और लोग आपके कंटेंट को देख करके उससे प्रभावित होने के लिए तैयार हैं। इसके साथ साथ आप आप खुद को खुद रेकमेंड करेंगे ऐसा ही आ, मतलब कंटेंट डालिए जो कि आप खुद आपको पसंद आता हो। एज एन ऑडियंस आप खुद उस पोस्ट को देखिए कि आपको देखकर कैसा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप डेफिनेटली उसको डाल सकते हैं। आप कोई कॉन्टेस्ट रन कर सकते हैं। हैशटैग्स को हैशटैग इंटरेक्शंस को इंक्रीज करते हैं। हैशटैग क्या करते हैं कि किसी भी शब्द का फिल्टर डाल देते हैं। कोई भी उस शब्द को जब ढूंढेगा तो उसके सामने आपकी फोटो आ सकती है, अगर आपकी फोटो में ट्रैफिक अच्छा जनरेट हुआ है तो। तो आप हैशटैग से अपनी फोटो को ज्यादा आ, मतलब एड्रेस की तरह है, जैसे एड्रेस पोस्ट कार्ड में या लेटर में एड्रेस रहता है ना, वैसे ही अगर आप तीन चार या पांच हैशटैग्स डाल देते हैं तो उसको ज्यादा लोग ढूंढ पाएंगे क्यों, क्योंकि उसमें करेक्ट एड्रेस है। हैशटैग फोटो से मिलता जुलता होना चाहिए और जितना ज्यादा रेलेवेंट होगा उतना ज्यादा फायदा आपको हो सकता है। इसके अलावा आप अपने वेबसाइट से भी ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। आप फ्री में वेबसाइट बना सकते हैं। गूगल माई बिजनेस की ट्रेनिंग भी जल्दी आपके सामने लेकर आएंगे, जिसमें आपको बताएंगे कि आप कैसे फ्री में अपनी वेबसाइट बना सकते हैं, कैसे आप गूगल के प्लेटफॉर्म पे फ्री में अपनी दुकान खोल सकते हैं। इसके अलावा अपनी जो भी फोटोज हैं, आस्क सवाल पूछ सकते हैं, इंटरैक्ट कर सकते हैं लोगों को। Facebook का मतलब ये नहीं है कि आप खाली डालते रहें और लोग देखते रहें, उसमें आपको लोगों से संपर्क साधना है, लोगों से बातचीत करनी है। कोई अगर कमेंट करेगा तो उसके कमेंट का रिप्लाई कीजिए। मेरे Social media पे या मेरे चाहे किसी भी Social media प्लेटफॉर्म पे अगर कोई भी कुछ भी मैसेज करता है तो मैं उसका रिप्लाई जरूर करता हूँ। तो आप भी इस तरह से लोगों के मैसेजेस का रिप्लाई करिए, क्योंकि आपको संपर्क साधना है, आपको उनसे कांटेक्ट करना है, आपको उनसे मेलजोल बढ़ाना है, उसका एक जरिया है Facebook. तो आप मेलजोल किस तरह से अच्छी तरह से बना सकते हैं, आप अच्छी छाप कैसे छोड़ सकते हैं, इसके बारे में यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा आपको लाइक्स, कमेंट्स और पोस्ट जितने भी हैं उन सब पे रिस्पॉन्ड अगर आप करेंगे तो बेहतर रहेगा। आप 100 से 250 वर्ड्स के बीच में, कैरेक्टर्स के बीच में जो लेख लिखा होता है या जो पोस्ट लिखी होती है उसको 60% ज्यादा लाइक्स मिलती है। तो आप 250 शब्द से ज्यादा लिखने की चेष्टा मत करिए। आपकी कवर कवर फोटो को ऑप्टिमली इस्तेमाल करिए। अपनी वेबसाइट का लिंक वहां दे सकते हैं और जो कर रहे हैं वही कहिए, जो कह रहे हैं वही करिए। ये करके आप business को आगे लेकर जा सकते हैं। अभी भारत सरकार का एक नियमावली आई, आई थी 2021 के दिसंबर में, जिसमें बहुत सारी गाइडलाइंस दी हुई थी कि business को कैसे करना है, ऑनलाइन में क्या डालना है, क्या नहीं डालना है, किस तरह से डालना है, नहीं डालना है, उसको लेकर बहुत सारे रूल्स आए थे। तो आपको उस रूल्स का फॉलो करना पड़ेगा। वो रूल्स आपको कुछ ये आगे मैं बता रहा हूँ। जैसे कुछ कुछ चीजें जो आप नहीं कर सकते, आप बीमारियों का नाम नहीं लिख सकते अपने पोस्टर्स में, अपने आ, अपने जिस भी तरह के प्रमोशनल मटेरियल में आप प्रोडक्ट की फोटो नहीं डाल सकते, आप renatus wellness नहीं लिख सकते, बीमारियों का नाम नहीं लिख सकते। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग इस तरह के डेली बेसिस पे बहुत सारे पोस्ट भेजते हैं। या नहीं करना है लोगों को फॉलो या लाइक करने के लिए या इस तरह के, के बार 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 उनके ऊपर प्रेशराइज नहीं करना है। हैशटैग को जरूरत से ज्यादा यूज नहीं करना है। आपको लोगों को अपनी फोटो में जबरदस्ती टैग नहीं करना है। जो व्यक्ति वहां था भी नहीं उसको लोग टैग कर देते हैं। मुझे लोग पंजाब के इवेंट में टैग कर देते हैं, मैं वहां गया ही नहीं था लेकिन मुझे टैग कर देते हैं। उनको लगता है कि मुझे टैग करने से उनकी पोस्ट ज्यादा लोगों तक पहुंच जाएगी। उनको पता ही नहीं है कि मैंने कुछ ऐसी सेटिंग कर रखी है जिस सेटिंग में जब तक मैं अप्रूव नहीं करूंगा तब तक वो टैग अप्रूव ही नहीं होगा। तो ऐसा टैग करके कोई फायदा नहीं होने वाला। तो आप भी जिसको जानते हैं उसी को टैग करिए, परमिशन ले लीजिए, या अगर वो उस फोटो में है तभी उनको टैग कीजिए, नहीं तो उनको टैग मत करिए। इसके अलावा कॉन्स्टेंटली अपने business को प्रमोट मत करिए। अगर आप निरंतर एक ही बात कर रहे हैं, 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 तो लोगों को, लोग ये भांप जाएंगे कि आपने क्या बात करनी है। तो कुछ दिनों बाद लोग आपका पोस्ट देखना ही बंद कर देंगे। उनको पता है कि आपने क्या डालना है, उनको पता है आप business प्रमोट कर रहे हैं, उनको पता है आप दिन रात सुबह शाम एक ही बात करते हैं, उनको पता है। तो जब उनको पता चल जाएगा कि आपको एक ही राग अलापना है तो फिर वो मतलब फिर तो आपकी पोस्ट नहीं देखने वाले, वो आपकी पोस्ट बिना देखे ही आगे बढ़ा देंगे। बहुत सारे लोग हैं, मुझे भी रेगुलर बेसिस पे पोस्ट भेजते हैं। अब आप खुद ही बताइए कि मुझे मतलब प्रोडक्ट का रिजल्ट भेज के आपको क्या मिलेगा? मैं कोई ज्वाइन तो कर नहीं रहा आपके साथ, तो मुझे प्रोडक्ट का रिजल्ट में भेज के या गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग भेज के क्या मिलेगा? कोई फायदा तो होने वाला नहीं। तो ये आ, मैं मेरा जो नंबर है, मेरा जो जानकारी है वो इसलिए है ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा जानकारी मैं दे सकूं, ज्यादा से ज्यादा लोगों के सवाल ले सकूं। लेकिन गुड मॉर्निंग और गुड इवनिंग और गुड नाइट में ही परेशान रहते हैं, तो अब कौन सा मैसेज गुड नाइट का है, कौन सा मैसेज मतलब का है, समझ में नहीं आता। तो इस वजह से आप कोशिश करें कि जो मतलब के मैसेज है वही भेजें, तो उससे देखने में और आपके सवालों का जवाब देने में आसानी होगी। इसके अलावा आ, मतलब आप एक दिन में दस पोस्ट करते हैं, एक दिन में आठ पोस्ट करते हैं, छह पोस्ट करते हैं, तो ऐसा मत करिए। आप क्वालिटी पे फोकस करिए, क्वांटिटी पे फोकस मत करिए। आप लो क्वालिटी इमेज को पोस्ट करना अवॉइड करिए। आप कुछ भी ऐसा पोस्ट मत करिए जो आपको खुद देखना पसंद नहीं आएगा। आप वीकेंड पे पोस्ट करना नेग्लेक्ट मत करिए। संडे, सैटरडे या फ्राइडे की इवनिंग को अमूमन लोग फ्री होते हैं, अपने घर पे होते हैं या बिल्कुल रिलैक्स्ड होते हैं, उस समय पे वो आपका पोस्ट देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे और उसको समझ के रिएक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा आप आ, कभी भी फॉलोअर्स के साथ एंगेज करना मत भूलिए। आप लोगों के साथ बातचीत करिए, उनके साथ संपर्क साधिए, उनके साथ रिलेशन बनाइए। इसके अलावा लो क्वालिटी इमेज मत पोस्ट करिए। और कुछ डूज एंड डोंट्स हैं, ये इस तरह के जो बीमारियों वाले पोस्ट हैं, इस बीमारियों वाले पोस्ट को यूज मत करिए। अपनी खुद की फोटो यूज करिए अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे, प्रोडक्ट की फोटो मत यूज करिए। पता चला प्रोडक्ट की फोटो आप यूज कर रहे हैं, प्रोडक्ट की फोटो आप, आप आपका मुंह प्रो, प्रोडक्ट है क्या? आप आप प्रोडक्ट के की फोटो क्यों यूज कर रहे हैं? आइडेंटिटी क्राइसिस हो जाएगा, ऐसा मत करिए। आप अपनी प्रोफाइल की पिक्चर में अपनी खुद की फोटो लगाइए, आप प्रोडक्ट की फोटो मत लगाइए। साथ ही साथ प्रोडक्ट का नाम अपनी, लोगों ने अपना नाम ही रेनाटस नोवा रख दिया है, लोगों ने अपना नाम ही ज़ैंथ प्रो रख दिया, काड़ायू रख दिया है। तो आपका नाम काड़ायू नहीं है, आपका नाम तो कुछ ऊपर वाले ने, आपके मा, माता पिता ने रखा होगा। आप अपने नाम का इस्तेमाल कीजिए। देखिए, आप प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन लोग आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे तो आपका प्रोडक्ट वो आपसे लेंगे क्यों? प्रोडक्ट देने वाले और भी बहुत सारे हैं उनके पास। आप उनको अपनी छवि बड़ी बढ़िया बनाइए उनके सामने। आपकी छवि जब अच्छी बनेगी तब वो आप पे विश्वास करेंगे, और आप क्योंकि आप पे विश्वास करेंगे इस वजह से आपके द्वारा आ रही जानकारी पे और आपके द्वारा आ रहे प्रोडक्ट के ऊपर वो विश्वास करेंगे और आपके साथ ज्वाइन करेंगे। तो विश्वास उनको अपने आप के ऊपर दिलाना है, प्रोडक्ट के ऊपर तो तब विश्वास करेंगे जब आपके ऊपर करेंगे।
आप आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे तो प्रोडक्ट के ऊपर करेंगे ही नहीं। आप सोचिए कि को, कोई अगर झूठ बोलने वाला व्यक्ति है और वो आ, मतलब कुछ बात करता है तो उसकी बात पर हम विश्वास नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि वो झूठ बोलने वाला व्यक्ति है। तो आप पहले अपनी विश्वसनीयता पे काम कीजिए, अपनी मार्केटिंग कीजिए, लोग आपके नाम को ब्रांड बनाइए, लोग आपके नाम को जाने और आपका ऐसा विश्वास आपके ऊपर करें कि आपके द्वारा आपके द्वारा जो आ रहे हैं प्रोडक्ट उसको जरूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा डिजीज ओरिएंटेड मटेरियल या इनकम का कोई क्लेम करते हुए या मेडिकल क्लेम करते हुए आप कुछ भी नहीं डाल सकते। आपने आपको याद होगा कि कंपनी ने ज्वाइन करते वक्त आपसे टर्म्स एंड कंडीशन पे यस करवाया था, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप कोई मिस प्रमोशन करते हैं, कुछ भी गलत पकड़ करते हैं और उस पर कोई भी कार्रवाई होती है तो उसके जिम्मेदार सिर्फ आप है, कंपनी नहीं है। तो अगर कभी भी पकड़ा धकड़ी होगी या कभी भी कुछ भी होगा तो टर्मिनेशन आपका होगा। तो आप कृपया इस तरह के पोस्ट का इस्तेमाल ना करें। आप मतलब बीमारी बीमारी को प्रमोट करके आप प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने की चेष्टा प्लीज प्लीज मत करिए। इसके अलावा इंफॉर्मेशन अपने बिजनेस या कंपटीटर्स को पास मत करिए। आप कहाँ बिजनेस कर रहे हैं, आप किस जगह गए हैं, आप किसके साथ मिल रहे हैं, ये सब Facebook पे बताने की क्या जरूरत है। आपके घर में कोई घटना घट रही है, आपके घर में झगड़ा हो रहा है, आपके घर की कोई पर्सनल बात है, वो जाके आप बाहर बताते हैं क्या? तो जब आप बाहर जाके उन बातों को नहीं बताते तो आपके बिजनेस के अंदर आपकी क्या बातें हैं जिससे आपके पास पैसा आ रहा है, वो कॉन्फिडेंशियल होनी चाहिए। हर किसी को बताने की क्या जरूरत है? हाँ, आप फोटो डाल सकते हैं, लेकिन कहाँ है, क्यों है, वो सारी चीजें डालने की क्या जरूरत है, उसकी कोई जरूरत नहीं। क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि ताक में बैठे हैं कि आपके बिजनेस को कैसे नुकसान पहुंचाएं, दूसरी कंपनी के बारे में कैसे आपको बताएं या आपको कैसे डिस्टर्ब करें, वो अपने साथ कैसे जोड़ लें आपको तोड़ करके। तो इस तरह के चीजों से आप बच सकेंगे अगर आप ज्यादा से ज्यादा जानकारी अपने बिजनेस के बारे में ऑनलाइन नहीं देंगे तो। आप अलग अलग तरीके से प्रमोट कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा किस तरह से। प्रोडक्ट की टेस्टिमोनी वेरीफाइड होनी चाहिए, क्योंकि सरकारी नियम है कि अगर आपने कोई टेस्टिमोनी डाली है किसी की, तो जिसकी टेस्टिमोनी डाली है उसका नाम, नंबर, एड्रेस सब कुछ उसमें रहना चाहिए, ताकि अगर कोई ग्राहक उस वीडियो को देखकर प्रभावित होता है और वो चेक करना चाहता है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है या नहीं, तो वो उस बंदे को से मिल के या उससे फोन करके बात कर सके। तो ये वेरीफाइबल होनी चाहिए। तो ये सरकारी नियम है, आ, इसको बहुत जोर से लागू तो नहीं किया गया, लेकिन अगर हम मान के चलेंगे तो आगे चल के प्रॉब्लम में पड़ने के चांसेस हमारे नहीं रहेंगे। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो कहते हैं हमारा प्रोडक्ट डब्ल्यू एच ओ सर्टिफाइड है, या हमारे जो राजदीप दत्ता सर है वो नोबेल प्राइज विनिंग साइंटिस्ट है। तो ये सारी चीजें बिल्कुल गलत हैं और ये सारी चीजों के चक्कर में मत पड़िए, आप गलत प्रमोशन का शिकार मत बनिए और आप भी गलत प्रमोशन मत करिए। आपको मेंबरशिप क्वेश्चंस कुछ डाल सकते हैं या अप्रूवल डाल सकते हैं। मैं एक वीडियो आज आपको भेजूंगा जिसमें ये सारी चीजें बताई हुई रहेगी कि करनी कैसे है।
आप मेंबरशिप क्वेश्चन डाल सकते हैं किसी भी ग्रुप में कि अगर वो ग्रुप का मेंबर बनना चाहता है तो किसी सवाल का जवाब देके ग्रुप का मेंबर बन सकता है। तो इसके अलावा आ, मतलब आप किसी स्पेसिफिक ग्रुप को चूज कर सकते हैं मॉडरेट करने के लिए। अगर आपने कोई बनाया हुआ है ग्रुप तो आप डेफिनेटली उसको मॉडरेट कर सकते हैं। और किसी भी ग्रुप के अंदर अलग अलग तरह की सेटिंग्स होती है, सेटिंग का बटन होता है एकदम दाहिने तरफ टॉप कॉर्नर में, उसको आप दबा के आप काफी सारे उसके सेटिंग्स कर सकते हैं। आप मेंबरशिप क्वेश्चन पे सिलेक्ट कर सकते हैं। जो व्यक्ति मेंबरशिप के सवालों का जवाब देगा वही मेंबर बन पाएगा, जो जवाब नहीं देगा वो मेंबर नहीं बन पाएगा। इससे एक फिल्टर हो जाएगा कि जो व्यक्ति, और उसमें आप अप्रूवल भी देंगे, आप अप्रूवल देंगे तब जाके वो जुड़ेगा, नहीं तो वो नहीं जुड़ेगा। इससे क्या है, अनवांछित तत्व आपके बिजनेस में नहीं जुड़ पाएंगे, आपके ग्रुप में नहीं जुड़ पाएंगे। जो उठ पटांग, देखिए बहुत सारे लोग आजकल क्या कर रहे हैं, Facebook पे renatus के नाम का ग्रुप बना रहे हैं और उस पर अपने कंपनी के दूसरे दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, और आपको इससे काफी सारी दिक्कत आ रही है। अब सारा का सारा काम कंपनी कर देगी तो मुश्किल है, तो आपको भी आपकी जिम्मेदारी बनती है as an as a distributor कि आप भी उन सारे लोगों को देखें कि वो लोग ऐसा ना करें। अगर कोई ऐसा कह रहा है तो मुझे इत्तला करें आप, उनके साथ मैं बात करूंगा, और अगर वो नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ हम स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे। उनके आईडी का पेमेंट के बारे में हम सोचेंगे कि हम उनको देना है नहीं देना है, क्योंकि ऐसे इस तरह से आप उनके क्वेश्चंस को निर्धारित कर सकते हैं अपने खुद के ग्रुप के पोस्ट बनाने के दौरान। और आपने अगर इस तरह का कोई भी ग्रुप ऑलरेडी बना रखा है तो आप उसका नाम बदल दीजिए। आप उसका नाम renatus wellness ना मत रखिए, आप उसका नाम रख सकते हैं Ram Kumar renatus wellness distributor, Shyam Kumar renatus wellness distributor, Ramesh Kumar renatus wellness distributor. इस तरह से आप कर सकते हैं ताकि देखने वाले को लगे कि वो एक डिस्ट्रीब्यूटर का पेज है, उसको ये ना लगे कि ये कंपनी का पेज है। कंपनी के नाम से सैकड़ों पेज बने हुए हैं, तो लोग जब लॉगिन करते हैं तो उनको लगता है शायद ये कंपनी का पेज है। अच्छा, renatus wellness UP, renatus wellness Punjab, renatus wellness Maharashtra, उनको लगेगा कि ये renatus wellness का ही महाराष्ट्र का पेज है। तो ये गलतियां हो रही हैं, ये प्लीज मत करिए। आपको अगर ऐसा कहीं भी होता हुआ देखें तो आप प्लीज मुझे इसके बारे में जानकारी दें, मुझे पर्सनली इस बारे में जानकारी दें। ये सारा डिपार्टमेंट मेरा है, ऑनलाइन जो भी मतलब गड़बड़ घोटाला हो रहा है उसको रोकने की जिम्मेदारी मेरी है, तो आप किसी और को ना बता के उसे मुझे बताएंगे तो बेहतर रहेगा। और आप के पास जितने भी ऐसे पेजेस हैं आप उनका नाम बदल दीजिए। पेजेस का नाम बदल देंगे तो ये गड़बड़ घोटाला होगा नहीं। दूसरी बात कि जो लोग इस तरह का गड़बड़ घोटाला कर रहे हैं आप उनको ग्रुप से निकाल सकते हैं, बट और अगर वो ग्रुप में रहेंगे नहीं तो वो उटपटांग वीडियो पोस्ट ही नहीं करेंगे। तो उनको वीडियो पोस्ट करने या ना करने देने का जिम्मेदारी हमारी है। तो आप इस तरह की इनिशिएटिव लीजिए, इससे आ, मतलब बहुत सारे लोगों की रक्षा हो पाएगी। Facebook पे अलग अलग तरह के जो लोग पोस्ट करते हैं, आप देखिए यहाँ पे ये है मेंबर रिक्वेस्ट, मतलब अगर कोई ग्रुप के को ज्वाइन करता है तो मेंबर की रिक्वेस्ट आती है। आप मेंबर रिक्वेस्ट को अगर अप्रूव करेंगे, देखिए यहाँ तेरह रिक्वेस्ट अप्रूवल के लिए डाली हुई है, तो अगर वो उसको मैं अप्रूव करूँगा तभी वो ग्रुप में आ पाएगा। तो इस तरह का हम कर सकते हैं अगर ग्रुप बना हुआ है तो। और आ, किसी और का ग्रुप बना हुआ है तो आप हमें जानकारी दीजिए, उसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। ये thirty five thirty one post calendars हैं, कैलेंडर है कि जिसमें आपको पता चले कि आप किस तरह का और क्या पोस्ट कर सकते हैं। आप रिकमेंडेशन का पोस्ट कर सकते हैं कि किसी फॉलोअर ने कुछ लिखा है तो उसको आप पोस्ट कर सकते हैं। इंस्पिरेशनल पोस्ट कर सकते हैं कभी कभी आप। ये हमारे कंपनी के Social media के पेज पे ये सारी पोस्ट डाले हुए हैं। आप Social media का पेज हमारा फॉलो कीजिए और उसमें डेली बेसिस पे अलग अलग तरह की इमेज आती है, उस इमेज को आप डाउनलोड करके उसको आप अपने Social media पे शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये अप्रूव्ड मटीरियल है, इस वजह से इसको यूज करने में कोई इस्तेमाल में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं भी क्या करता हूँ कि मैं renatus wellness का जो पेज है वहां से जो भी पोस्ट मेरे पास आती है मैं उसको डाउनलोड करता हूं और अपने ब्रॉडकास्ट में करीब करीब 1700-1800 लोगों के साथ शेयर कर देता हूं। आप भी इसी तरह से कर सकते हैं, वहां से इमेज को डाउनलोड करके आप, इनफैक्ट सुब्रतो सर भी अभी कुछ समय पहले ये ब्रॉडकास्ट में मैसेज भेज रहे हैं इस तरह की प्रोडक्ट की पोस्ट का, तो वो भी वहीं से लेकर भेज रहे हैं, तो आप भी वहीं से लेकर आसानी से भेज सकते हैं प्रोडक्ट्स की पिक्चर। इसके अलावा Uh, कोई इंटरेस्टिंग आर्टिकल आपने पढ़ा है इंटरनेट पे, उसका स्क्रीनशॉट लेकर भी आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि हमेशा आप सिर्फ business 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 की माला जपेंगे तो लोगों को पता चल जाएगा कि इसको छोड़ के इसको इसके पास बात करने के लिए कुछ है ही नहीं। इस वजह से सिर्फ business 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 की बात मत करिए, आप दूसरी भी कोई बात कर सकते हैं, दूसरी कोई इंटरेस्टिंग आर्टिकल, या आप किसी फैन को thanks कह सकते हैं, आप कुछ अगर पढ़ाई पढ़ रहे हैं, कोई किताब पढ़ रहे हैं तो उसको भी आप शेयर कर सकते हैं, किसी कस्टमर ने कोई अच्छा सवाल पूछा है तो उसको भी शेयर कर सकते हैं, किसी प्रोडक्ट फीचर को शेयर कर सकते हैं, कोई टिप एंड ट्रिक हो उसको शेयर कर सकते हैं, कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च होने वाला है उसके बारे में बता सकते हैं, कोई कॉन्टेस्ट के बारे में बता सकते हैं, कोई टीम मेंबर की कोई स्पीच है अच्छी उसके बारे में आप उसको लेकर आगे जा सकते हैं, कोई फन पिक्चर है जो मतलब हंसी मजाक में आप प्रोडक्ट प्रमोट कर रहे हैं तो वो भी डाल सकते हैं, ये बिहाइंड द सीन्स आप डाल सकते हैं, आप कोई पोल ले सकते हैं कि कौन कौन ये यूज कर रहे हैं, कितने लोगों को अच्छा लग रहा है, कितने लोगों को कैसा लग रहा है, ये चीज का आप पोल ले सकते हैं। इंडस्ट्री फीचर कोई बता सकते हैं, कोई इंडस्ट्री की अपडेट हो ये आप बता सकते हैं, जैसे कि एक इंडस्ट्री की अपडेट है कि आ, कह लीजिए फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इंडस्ट्री हो चुकी है world wide network marketing industry. <clears throat> तो ये एक जानकारी आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। आप कोई इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक है वो शेयर कर सकते हैं, इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक हंसी मजाक वाली भी हो सकती है। कोई फैन फोटो आप शेयर कर सकते हैं, कोई ऑडियंस से कोई सवाल पूछ सकते हैं, कोई अ डे इन इन कोई एक दिन बाकी है, आप कोई ऑफर ऑफर निकालते हैं जिसका एक दिन बाकी है, या रिट्रीट क्वालिफाई करने में एक दिन बाकी है, या क्लोजिंग होने में एक दिन बाकी है, कोई ऑफर आया है कंपनी की तरफ से उसको पूरा होने में एक दिन बाकी है, तो इस तरह के पोस्ट आप डाल सकते हैं। इन्फोग्राफिक शेयर कर सकते हैं कि कितने आ, मतलब आपके किस तरह से बिजनेस बढ़ रहा है या किस तरह से आपको मजा आ रहा है, आपकी ग्रोथ कैसी हो रही है। कोई वीडियो डाल सकते हैं, कोई फन फैक्ट डाल सकते हैं, आई कैचिंग फोटो डाल सकते हैं बिजनेस से रिलेटेड। इसके अलावा कोई टूल जो आप यूज कर रहे हैं वो आप शेयर कर सकते हैं। जैसे कि मैं गूगल ट्रांसलेट रेगुलर बेसिस पे यूज करता हूँ, मैं गूगल एनालिटिक्स यूज करता हूँ। तो ये कुछ ऐसे टूल्स हैं जो कि आप भी शेयर कर सकते हैं। जो लोग इन टूल्स के बारे में नहीं जानते वो लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। ग्रामरली एक बहुत अच्छा टूल है, मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि आप अगर इंग्लिश में कोई पोस्ट डालना चाहते हैं तो पहले ग्रामरली में उसकी स्पेलिंग और उसका सेंटेंस को चेक कर लीजिए और उसके बाद ही उस पोस्ट को डालेंगे तो बेहतर रहेगा। कोई इंस्पिरेशनल पोस्ट, टेस्टिमोनियल हो सकती है, वो प्रोडक्ट की हो सकती है, वो बिजनेस की हो सकती है, किसी भी तरह की हो सकती है। इसके अलावा आप किसी फोटो के जरिए कोई कहानी बताना चाह रहे हैं, कोई आ, किसी की कोई पर्सनल स्टोरी शेयर करना चाह रहे हैं, कोई ब्रेकिंग न्यूज शेयर करना चाह रहे हैं, इस तरह की वीडियोस, इस तरह के अवार्ड्स एंड रिवॉर्ड्स बहुत सारे हमें मिलते हैं जिसकी अलग अलग तरह की वीडियोस होती है, वो वीडियोस आप शेयर कर सकते हैं। कोई बिफोर एंड आफ्टर की पिक्चर आप शेयर कर सकते हैं, कोई हॉलीडे पोस्ट आप शेयर कर सकते हैं। फेसबुक पर अगर आप बिजनेस को करना चाहते हैं तो अमूमन एक बजे से तीन बजे तक बृहस्पतिवार और शुक्रवार को आप Social media पे पोस्ट कर सकते हैं। नाइन स्ट्रॉन्ग कंटेंट वर्ड्स हैं जिन शब्द का का बहुत ताकत होती है, जिन शब्दों में अगर आप इन शब्द का प्रयोग करते हैं तो आपके Social media में चार चांद लग जाएंगे। आप अगर यू शब्द का प्रयोग करते हैं तो सामने वाले को लगता है कि आप उन्हीं से बात कर रहे हैं, तो वो उन वो आपकी पोस्ट से रिलेट कर पाते हैं, आपकी पोस्ट को पढ़ते हैं और उसको समझ के वो एक्शन ले पाते हैं। आप फ्री शब्द का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इंडिया में फ्री शब्द का सुनते ही लोगों के कान खड़े हो जाते हैं। फ्री शब्द बहुत आकर्षक शब्द है, आप फ्री शब्द का प्रयोग कीजिए कि आप कुछ फ्री दे रहे हैं, अगर आप कोई सलाह फ्री दे रहे हैं, आ, आप कोई रिकमेंडेशन फ्री दे रहे हैं, आप कुछ ऑफर आपका है, तो आ, कोई डाइट प्लान आप बना रहे हैं फ्री में, आ, तो ये सारी चीजें आप दे सकते हैं। इसके अलावा बिकॉज शब्द का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि ये लोगों के मन में कौतूहल पैदा करता है कि भाई ये क्या, कि ये है क्यों, हुआ क्यों। रिस्क फ्री शब्द का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि हर कोई रिस्क फ्री चीजें चाहता है, हर कोई चाहता है कि उसको कोई भी रिस्क ना उठाना पड़े, उसको कोई भी जोखिम ना उठाना पड़े और उसको ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। इसके अलावा आप सीक्रेट शब्द का प्रयोग कर सकते हैं कि सीक्रेट जानने में हर किसी को दिलचस्पी रहती है, दूसरे का भेद जानने में लोगों को सबको दिलचस्पी रहती है। तो जब आप सीक्रेट शब्द का प्रयोग करते हैं तो आपका जो भी कंटेंट है, जो भी आपने लिख रखा है, उसकी ताकत कई गुना बढ़ जाती है। इंस्टेंटली का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इंस्टेंटली का जमाना है, इंस्टेंट नूडल, इंस्टेंट ये, इंस्टेंट वो, हर किसी को इंस्टेंटली result चाहिए हर चीज का। तो अगर आप इंस्टेंटली शब्द का प्रयोग करते हैं तो ये हुक का काम करता है और लोगों को आपकी पोस्ट की तरफ आकर्षित करता है। लिमिटेड टाइम का आप प्रयोग कर सकते हैं। लिमिटेड टाइम अगर आप कहते हैं तो वो अपने आप एक साइकोलॉजी काम करती है कि ये लिमिटेड टाइम के लिए है, तो लोग उसकी तरफ ज्यादा आकर्षित होते हैं। आप कस्टमर शब्द का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि लोग अपने आप को रिलेट कर सकते हैं as a customer. Don't miss का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि डोंट मिस जब आप प्रयोग करते हैं तो लोगों के अंदर एक सेंस ऑफ अर्जेंसी क्रिएट होती है कि ये किस चीज को कह रहा है कि मैं मिस ना करूं। तो ये कुछ शब्द हैं जिसका आप प्रयोग कर सकते हैं। आप याद रखिए कि आपकी पोस्ट से कोई प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, कोई क्रिटिकल प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, या लोगों को आप प्रेरित कर रहे हैं, इंस्पायर कर रहे हैं, या आप उनको डिफरेंस दिखा रहे हैं अपने प्रोडक्ट में या किसी और प्रोडक्ट में, या अपने प्रोडक्ट के फायदे में किसी और प्रोडक्ट के फायदे में। अभी कुछ समय पहले, करीब साल भर पहले, मैं साइकिल चलाता था 25 किलोमीटर, 30 किलोमीटर, इनफैक्ट मैंने 44-45 किलोमीटर भी साइकिल चलाई हुई है। तो इन प्रोडक्ट से जो मुझे स्टेमिना मिला उससे मैंने ये साइकिल चलाई। जब मैं साइकिल चलाने का पोस्ट और कितने किलोमीटर मैंने साइकिल चलाई उसका पोस्ट Facebook पे डाला तो बहुत सारे लोगों ने कहा अरे तुम इतना किलोमीटर कैसे साइकिल चला लिए। तो मैंने उनको कहा क्योंकि मैं रेनाटस नोवा यूज करता हूँ, इस वजह से मैं ये साइकिल चला पाया 44-45 किलोमीटर, इससे स्टेमिना बढ़ता है। तो अब क्योंकि मैंने करके दिखाया है इस वजह से लोगों को मेरी बात के ऊपर ज्यादा विश्वास होगा, प्रोडक्ट के ऊपर ज्यादा विश्वास होगा। इसके अलावा कोई कस्टमर की स्टोरी आप बता सकते हैं, क्योंकि एक मुहावरा है कि a presentation tells and story sells. बिकती कहानी है, प्रेजेंटेशन में सिर्फ जानकारी का आदान प्रदान होता है। तो जब आप स्टोरी बताते हैं किसी के बारे में तो लोग उनकी स्टोरी से रिलेट करते हैं और उस स्टोरी को लेकर के वो अपने विश्वास को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ हमेशा याद रखिए कि जो लोग आंखों से देखते हैं उसको 58% तक याद रख पाते हैं और जो पढ़ते हैं पढ़ी हुई चीज सिर्फ 10% ही याद रख पाते हैं। तो आप क्या करना चाहेंगे, लोगों को दिखाना चाहेंगे या लोगों को पढ़ाना चाहेंगे? निश्चित तौर पे आप लोगों को दिखाना चाहेंगे क्योंकि देखी हुई चीज पे लोगों को ज्यादा विश्वास आता है। तो आप लोगों को दिखाइए, रियलिटी चेक दीजिए और आशा करता हूं कि ये जो जानकारी है ये आपको समझ में आई है, आप इसका प्रयोग करेंगे, क्योंकि कोई भी जानकारी जब तक आप प्रयोग नहीं करते तब तक आपको उसका फायदा नहीं मिल पाएगा। तो आशा करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग आप लोग इस जानकारी का प्रयोग करेंगे, इस जानकारी को इस्तेमाल करके बिजनेस में आगे बढ़ेंगे।